नमस्कार, मेरा नाम Rameshwar Chauhan B A D El Ed दो हज़ार ग्यारह वर्ष में बी टी सी यानी बेसिक ट्रेनिंग सेंटर के अंतर्गत दो वर्ष तक रिसाइडेंशियल मैं प्रशिक्षण लिया। मैं असम के पश्चिमी कार्बी आंगलोंग ज़िले के पश्चिमी कार्बी आंगलोंग ज़िले के खैरनी थाना तथा सोचेंग खंड के अंतर्गत मैं बेलबाड़ी हिंदी एल पी स्कूल में दस नवंबर दो हज़ार छः से प्रधान शिक्षक के रूप में कार्यरत हूँ। हमारा, हम जो रहते हैं, असम एक, असम झील असम राज्य में रहते हैं। असम चाय के लिए बहुत प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ से असम से विदेश में चाय की निर्यात होती है। असम एक नद, नदी प्रधान राज्य है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से नद नदी है, इसलिए यह नदियों का भी देश इतिहास में कहा जाता है। और ब्रह्मपुत्र से बहुत सहायक नदी निकली है, जो हमारे ज़िले यानी पश्चिमी कार्बी आंगलोंग ज़िले के बीचों बीच से होकर ब्रह्मपुत्र नद में जाकर मिलती है, जिसका नाम कपली नदी है। यह हमारे ज़िले के अंतर्गत से होकर जाती है और असम के पश्चिमी कार्बी आंगलोंग ज़िला प्राकृतिक सौंदर्य पर देखा जाए तो बहुत ही मनमोहक है। यहाँ कई एक पर्यटक स्थान भी है, जो लोग असम के लोग आकर यहाँ भ्रमण करते हैं। असम का हमारे ज़िले की मुख्य कृषि अदरक की खेती है, लेकिन असम हमारे ज़िले में सबसे पहले झूम की खेती होती थी। यह एक पहाड़ी ज़िला था, जो यहाँ के जो निवासी थे, वह झूम की खेती करते थे। धीरे धीरे विकास हुआ, उसके बाद यहाँ अदरक की खेती प्रधान हुई। और हमारे ज़िले में मुख्य भाषा असमिया कार्बी तथा कछाड़ी बोडो भाषा, कछाड़ी भाषा है। और हमारा जो ज़िला है, वह खनिज से परिपूर्ण है। यहाँ पर रहने का लोगों का जो तरीका था, सबसे पहले लोग चांग बनाकर यानी पेड़ों पर चांग बना करके रहते थे। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे विकास हुआ, वैसे वैसे लोगों में विकास आया। अभी लोग यहाँ पर छत के घर, टीन का घर, खीर का घर आदि बना कर के लोग अस्थायी रूप से निवास करते हैं। मैं अपने शिक्षक कार्यकाल में कई एक प्रशिक्षण मैं प्राप्त किया हूँ, जो दो दिन, तीन दिन का मैं बहुतों प्रशिक्षण मैं लिया हूँ, जिसके तहत अरबिंदो सोसाइटी के माध्यम से मोनालिसा कलिता बहन के द्वारा इस लॉकडाउन में प्रशिक्षण मिला। वह हम लोग के लिए बहुत ही लाभदायक महसूस करता हूँ। जो प्रशिक्षण मिला, उसके माध्यम से हमें यह ज्ञात हुआ कि कम लागत में बिना मूल्य का हम लोग बहुत से उच्च स्तर के शिक्षण सामग्री प्रस्तुत कर सकते हैं, जिसका प्रयोग हम लोग अपने विद्यालय में करेंगे तो ज़रूर बच्चों के लिए लाभकारी होगा तथा जो प्रशिक्षण मिला, जो उनके द्वारा आइडिया मिला, उससे हमें विशेष करके मैं यह महसूस करता हूँ कि सभी बच्चों के लिए लाभकारी होगा, क्योंकि उनकी वास्तविक जीवन से मैच करता है। अब मैं शिक्षा के क्षेत्र में कहना चाहूँगा कि हमारा जो विद्यालय है, वह एक ग्रामीण इलाका में अवस्थित है। यहाँ पर लोगों की प्रधान जीविका कृषि है और यहाँ के बच्चे बड़े होनहार हैं। गार्जियन भी इच्छुक हैं, शिक्षा पर विशेष बल देते हैं। तथा मैं और एक बात कहना चाहूँगा कि इस शिक्षण से हम लोग अभी प्रयोग तो नहीं कर पाए क्योंकि लॉकडाउन था। अतः मैं आशा रखता हूँ कि जब विद्यालय हमारा खुलेगा, इसमें प्रयोग करके हम कोशिश करेंगे कि इसके द्वारा जो प्रशिक्षण मिला वह सफल हो। धन्यवाद।